नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृषभ राशि वालों, राहु केतु का महापरिवर्तन होने जा रहा है 12 अप्रैल को। राहु मेष राशि में और केतु तुला राशि में प्रवेश करेंगे। तो आप वृषभ वालों के जीवन पर इस महापरिवर्तन का क्या असर पड़ने वाला है, चलिए जानते हैं विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो देखिए, जो केतु हैं 12 अप्रैल 2022 को दोपहर तीन बजकर इकतीस मिनट पर अपनी उच्च राशि से निकलकर तुला राशि में आएंगे। अब केतु की जो रफ्तार है ना, वो धीमा है और एक ग्रह एक राशि से दूसरी राशि में जाने में वो 18 महीने का समय लेते हैं। और वैदिक ज्योतिष में केतु को छाया ग्रह कहा गया है, जिनकी चाल हमेशा उल्टी रहती है, यानी वो वक्री चलते हैं पीछे की तरफ। अब वैदिक ज्योतिष के अनुसार केतु जो हैं वो व्यक्ति पर गहरा प्रभाव डालते हैं और जिस व्यक्ति की कुंडली में केतु की स्थिति उत्तम होती है वह सुख समृद्धि ऐश्वर्यपूर्ण जीवन जीता है। समाज में नाम सम्मान रुतबा होता है। ऐसे लोग विपरीत और अशुभ केतु, अ, अगर ऐसे में अगर आपका कुंडली में केतु विपरीत प्रभाव दे तो दिमाग में गलत कार्य करने का आइडिया या फिर वैराग्य की तरफ केतु ले जाता है। अब सब विशेषता है यहाँ पर केतु का, लेकिन केतु जो है ना व्यक्ति को कुशलता भी देता है, न्याय की गहरी भावना देता है, मीठी वाणी भी केतु ही देता है और यहाँ तक कि विनम्रता भी व्यक्ति को केतु देता है। संघर्ष और टकराव से बचने का जो चतुर रणनीति होती है वो केतु ही के कारण ही होता है। व्यक्ति के जीवन में संतुलन, अब तुला में आएंगे तो संतुलन भी देगा और सुखद और सुंदर तरीके से कार्य को करने का गुण भी देगा। तो ऐसे में केतु का प्रभाव आपके जीवन पर क्या पड़ेगा ये तो हम जानेंगे विस्तार से, लेकिन उसके पहले एक और बात, किसी भी व्यक्ति को स्वयं कोई भी स्वतंत्र परिणाम नहीं देता केतु, क्योंकि केतु किसी भी व्यक्ति की कुंडली में जिस भाव में बैठता है ना, उस भाव के स्वामी के अनुरूप फल देता है। अब यहाँ तुला पर बैठे हुए हैं, तुला राशि में, तो ऐसे में अगर केतु का प्रभाव अन्य सात ग्रहों यानी कि सूर्य, चंद्रमा, मंगल, शनि, शुक्र, बृहस्पति, बुध की युति और दृष्टि पर निर्भर करता है, तो केतु अन्य ग्रहों की तरह अपनी दशा अवधि में व्यक्ति को वैसा ही परिणाम देता है जैसे ग्रह उनके साथ जुड़ते हैं। तो केतु जिस भी भाव में स्थित होता है उस भाव का निम्न फल देता है और अलगाव का भी यह ग्रह माना जाता है। तो केतु कर्म प्रधान ग्रह है, अच्छे और बुरे दोनों ही प्रकार के कर्मों का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसे में कर्म जीवन का अंतिम चरण केतु से प्रभावित होता है और शुरुआती चरण राहु का प्रभाव होता है। तो केतु किसी भी व्यक्ति के विचार, गहन विश्लेषण, ये चीजें केतु देता है। स्थिरता, जीवन का उद्देश्य का एहसास भी केतु करवाता है।
और केतु का के बारे में एक और चीज़ है कि केतु जो है ना, भ्रम भी देता है, आत्मज्ञान भी देता है, कभी-कभी भटकाव भी देता है। तो ऐसे में जब वो डेढ़ साल तुला में रहेंगे तब क्या होगा?
तो वृषभ राशि वालों, केतु आपके छठे भाव में आ रहे हैं। इस समय आपके अंदर सहन शक्ति बढ़ेगी, परेशानियों से लड़ने की क्षमता बढ़ेगी और शत्रु विरोधी आपके दबे रहेंगे क्योंकि आप विजयश्री को प्राप्त करेंगे। तो केतु यहाँ पर आपको अतीत की कुछ बीमारियों से छुटकारा भी दिलवाएंगे, चाहे वो कोई भी परेशानी हो। खासकर इस समय आपको स्किन की प्रॉब्लम होने की संभावना बनी हुई है, तो स्किन प्रॉब्लम से बचें। आपको ये भी सलाह दी जाती है कि आप अगर रोड क्रॉस करते हैं, पैदल चलते हैं, वाहन चलाते हैं तो ज़रा सावधानी से, क्योंकि चोट चपेट ना लग जाए, दुर्घटना ना हो जाए। अब केतु बैठा ही है छठा भाव, यानी रोग चोट ऋण कर्ज शत्रु का भाव, कोई सर्जरी ना हो जाए, इसका आपको ध्यान रखना है। प्रबल संभावना बनी हुई है और साथ ही साथ कानूनी मामलों में सफलता भी दिलवाएगा केतु। तो अगर कोई भी मामला कोर्ट कचहरी में है उसमें आपको जीत मिलेगी। आपको अपने नाना नानी के साथ संबंधों में मतभेद का सामना करना पड़ सकता है। आप उनके विचारों और जीवन शैली के खिलाफ पूरी तरह से विद्रोह कर सकते हैं। हालांकि इस समय जो खासकर डॉक्टर हैं, वकील हैं वृषभ राशि के, उनके लिए समय अच्छा है। करियर में वृद्धि होगा, विस्तार होगा, चीज़ें आपके पक्ष में आएगी और आपके लिए कुछ अच्छे परिणाम भी है। जैसे प्रतियोगिता परीक्षा में विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी, माँ के आशीर्वाद से ज़्यादा लाभ होगा और पुरानी बीमारी से मुक्ति भी मिलेगी। हालांकि कमर के हिस्से को लेकर थोड़ा परेशान रहेंगे और घर में जो पालतू जानवर या सजावट का नया सामान भी आ सकता है। अब धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं, लेकिन स्वभाव में उग्रता है, झगड़ालूपन है, इनसे बचिए और ननिहाल पक्ष से संबंध को बिगड़ने ना दें। केतु की स्थिति चूंकि उत्तम है, ऐसे में दुष्प्रभाव थोड़ा कम होगा और केतु का केवल शरीर है, इसलिए ज़्यादा यात्राएं, नए मेहमान का आगमन आपको मानसिक टेंशन देगा। हालांकि कर्ज से मुक्ति भी करवाएगा, शत्रुओं पर आपको विजय भी दिलवाएगा और जो मित्र केवल धन के लिए आपके साथ हैं उनसे बचने की आवश्यकता है। संतान और बच्चों की चिंता थोड़ी रहेगी। पुलिस सेना संबंधित नौकरी में आपको यहाँ पर आ, अच्छा वक्त है और केतु यहाँ पर आपको कहता है कि प्रसिद्धि भी देगा, पारंपरिक कार्यों में समाज में प्रतिष्ठा देगा। हाँ, आप हल्दी का तिलक नियमित रूप से अपने माथे पर जरूर लगाएं, आपके लिए।